क्या दोस्तों आपके भी प्ले स्टोर में से Snapchat Download Nahi Ho Raha Hai? क्या आपको नहीं पता कि प्ले स्टोर में से स्नैपचैट डाउनलोड क्यों नहीं हो रहा है? तो दोस्तों आज के इस video में हम आपको बताएंगे कि आप कैसे प्ले स्टोर में से स्नैपचैट को डाउनलोड कर सकते हो और प्ले स्टोर की इस वाली प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हो। तो चलिए दोस्तों आज की इस video को शुरू करते हैं।
लेकिन उससे पहले दोस्तों मैं आपको बता दूं, अगर आप इस चैनल पर नए आते हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर देना और साथ ही में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेना, ताकि हम जो भी वीडियोस डालें उसका नोटिफिकेशन आप तक तुरंत मिल सके।
दोस्तों प्ले स्टोर में से स्नैपचैट को डाउनलोड करने के लिए और प्ले स्टोर की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सबसे पहले हमें प्ले स्टोर को ओपन करना पड़ेगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने हमारा प्ले स्टोर ओपन कर दिया है। प्ले स्टोर ओपन करने के बाद ऊपर आपको सर्च कर लेना है स्नैपचैट। जैसे कि हमने ऊपर सर्च कर लिया है स्नैपचैट। स्नैपचैट सर्च करने के बाद अभी आपको स्नैपचैट का एप्लीकेशन दिखेगा, ठीक है, तो इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इस एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपको इधर इंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा, तो आपको सिंपल से इंस्टॉल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद अभी आपको पेंडिंग बताएगा, जैसे कि आप लोग देख सकते हैं। तो अभी ये डाउनलोड नहीं हो रहा है, ठीक है। अभी इसको डाउनलोड करने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें यहाँ से बैक आना पड़ेगा। इसके लिए हम क्या करेंगे, सबसे पहले इसे कैंसिल कर देंगे और यहाँ से बैक चले जाएंगे। बैक आएंगे पूरी तरह से। बैक आने के बाद दोस्तों अभी आपको क्या करना है, आपको अपनी फोन की सेटिंग ओपन कर लेनी है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने हमारे फोन की सेटिंग ओपन कर दी है। सेटिंग ओपन करने के बाद इधर आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है। नीचे स्क्रॉल डाउन कर देंगे। नीचे स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको इधर एक ऑप्शन मिलेगा एप्लीकेशन एंड परमिशन का, तो आपको सिंपल से एप्लीकेशन एंड परमिशन के ऊपर क्लिक कर देना है। एप्लीकेशन एंड परमिशन के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने इधर कुछ ऑप्शन आएंगे और सबसे पहला ऑप्शन आपको मिलेगा ऐप मैनेजर का। अगर दोस्तों आपको ऐप मैनेजर का ऑप्शन नहीं मिलता है तो आप क्या करेंगे, इधर से बैक आ जाएंगे। बैक आने के बाद ऊपर आपको सर्च का ऑप्शन मिलता है, सिंपल से सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देंगे। सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद आपको इधर टाइप कर देना है ऐप मैनेजर। जैसे हमने टाइप कर दिया है app manager. App manager type करने के बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा ऐप मैनेजर का, तो आपको सिंपल से नीचे वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। ऐप मैनेजर के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद थोड़ी सी ये लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा और यहाँ पर आपके फोन में जितने भी एप्लीकेशन है वो सारे के सारे यहाँ पर आ जाएंगे। तो दोस्तों अभी आपको क्या करना पड़ेगा, आपको यहाँ पर अपना गूगल प्ले स्टोर खोज लेना है। जैसे कि हम अभी खोजेंगे हमारा प्ले स्टोर। तो दोस्तों आप यहाँ पर देख सकते हैं अभी हमें हमारा गूगल प्ले स्टोर मिल चुका है। गूगल प्ले स्टोर मिलने के बाद आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे कि हमने इसके ऊपर क्लिक कर दिया। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आएगा और सबसे पहला वाला ऑप्शन आपको मिलेगा इंटरनल स्टोरेज का। तो आपको सिंपल से इंटरनल स्टोरेज के ऊपर क्लिक कर देना है। इंटरनल स्टोरेज के ऊपर क्लिक कर देने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस नजर आएगा और इधर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे। पहला वाला ऑप्शन होगा क्लियर डाटा का और दूसरा वाला ऑप्शन होगा क्लियर कैच का। तो आपको सिंपल से क्लियर डाटा के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लियर डाटा के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद नीचे आपको ओके कर देना है। नीचे ओके करने के बाद दोस्तों अभी आपका प्ले स्टोर पहले की तरह काम करने लग जाएगा। तो अभी आपको क्या करना है, इधर से बैक आ जाना है, पूरी तरह से बैक आ जाएंगे। तो अभी हम पूरी तरह से बैक आ चुके हैं। पूरी तरह से बैक आने के बाद आपको क्या करना है, आपको अभी अपने प्रोविजन टैब को क्लोज कर देना है, ठीक है। जैसे कि हम प्रोविजन टैब को क्लोज कर देंगे सारे, जैसे कि ये सेटिंग का टैब है, इसको क्लोज कर देंगे, ठीक है। अभी हमने सारे के सारे टैब्स क्लोज कर दिए हैं प्रोविजन, तो हम क्या करेंगे, इधर प्ले स्टोर के ऊपर क्लिक कर देंगे। प्ले स्टोर के ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों थोड़ी सी ये लोडिंग लेगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं प्ले स्टोर ने थोड़ी लोडिंग ले ली है। लोडिंग लेने के बाद अभी आपका प्ले स्टोर ओपन हो जाएगा, तो आपको फिर से एक बार प्ले स्टोर को क्लोज कर देना है। हमने प्ले स्टोर के टैब को भी क्लोज कर दिया, फिर से आपको प्ले स्टोर को ओपन कर देना है। जैसे आप लोग देख सकते हैं अभी हमने फिर से प्ले स्टोर को ओपन कर दिया है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद ऊपर आपको सर्च में जाना है। सर्च में जाने के बाद आपको इधर टाइप कर देना है स्नैपचैट, ठीक है। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमने स्नैपचैट टाइप करके उसको सर्च भी कर लिया है। स्नैपचैट को टाइप करके सर्च करने के बाद आपके इधर स्नैपचैट का ऐप आ जाएगा, ठीक है। तो इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। इसके ऊपर क्लिक कर देने के बाद दोस्तों आपको इधर इंस्टॉल का ऑप्शन दिखाई देगा, तो आपको सिंपल से इंस्टॉल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। इंस्टॉल के ऑप्शन पे क्लिक कर देने के बाद दोस्तों थोड़ी सी ये लोडिंग लेगा, ठीक है। लोडिंग लेने के बाद दोस्तों आपका स्नैपचैट डाउनलोडिंग को लग जाएगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं अभी हमारा स्नैपचैट डाउनलोडिंग को लग चुका है। तो दोस्तों इस तरह से आप अपने गूगल प्ले स्टोर की प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं और स्नैपचैट को डाउनलोड कर सकते हैं।